प्रवेश को लेकर सालों से प्रतिबंद लगाया जा रहा है जिसका यता संभाव पालन करने का दावा लगातार यातायात्विभाग के द्वारा किया जा रहा है लेकिन ये केवल आश्वासन से जादा कुछ नहीं कहा जा सकता इससे पूर्व हम चांपा शहर के अंदर से होकर राश्ट्य राज मारगों में चलने वाले भारी वाहनों के द्वारा नो एंट्री कानून का उलंगन करने के मामले को यातायात्विभाग की डिएसपी मित्तल के संग्यान मिला चुके हैं जिसके बाद उन्होंने इस समस्या पर कुछ हद तक कंट्रोल किया था इसके बाद सिती जस्की तस बन चुकी है और नो एंट्री के दोरान भारी भरकम वाहन साक्षात मौत बन कर प्रमुख मारगों से गुजर रहे हैं इस पर फिलहाल यातायात विभाग का कही कोई नियंतर्ण देखने को नहीं मिल रहा यहाँ पर स्पष्ट कर दे कि वर्तमान में यातायात प्रभारी परिहार को बनाया गया है जिनके आते ही पुने नो एंट्री के दोरान चामपा शेत्र में दोपहर दो से पांच बजे तक भारी भरकम कैपसूल वाहन को आने जाने की खुली छूट प्रदान कर दी गई है जो रहागीरों सही जिले वासियों के लिए कही जानले वा साबित ना हो जाए राम ना करे यदि नो एंट्री के दोरान इन भारी भरकम कैपसूल वाहनों के चपेट में आने से किसी की जिन्दगी पर खत्रा मन राता है तो आखिरकार इसका जिम्मेदार कौन होगा कहना मुश्किल है बताया तो ये भी जा रहा है कि वर्तमान में यातायात प्रभारी परिहार के आगमन से नो एंट्री के मामलों में उलंगन की वारदातों को तेजी से बढ़ता हुआ देखा जा रहा है जिस पर यातायात विभाग ने कैपसूल वहनों को नो एंट्री टाइम में खुली छूर प्रदान कर दी गई है प्रसंग बस यहां पर स्पष्ट कर दे कि इस कुछ साल पहले चामपा के पूर्वपालिका धक्ष राजेश अगरवाल के द्वारा नो एंट्री उलंगन के मामले को गंभीरता से लेते हुए चामपा के प्रशूर आम चोक में धरना प्रदर्शन का दौर चला था जिसके बाद नो एंट्री का बहुत हद तक पालन किया जा रहा था लेकिन बीते कुछ समय से पुने यातायात विभाग की गोडला पर वाई इतनी बढ़ चुकी है कि सरेयाम नो एंट्री टाइम में सैकड़ो वाहनों को आने जाने की खुली चूट प्रदान की जा चुकी है जो कि कहीं किसी निर्दोष जिंदगी पर भारी ना पड़ जाए यहां पर तस्वीर को और साफ कर दे कि नो एंट्री टाइम में कई भारी भरकम क्रेशर वाहनों वह अन्य प्रकार से भवन निर्वान सामग्रियों से लदे वहनों को भी नो एंट्री टाइम में आने जाने की खुली छूर दी जा रही है बताया जा रहा है कि शासन के आदेश अनुसार कुछ सरकारी वाहनों को नो एंट्री टाइम में आने जाने की छूर प्रदान की जाती है लेकिन कंक्रीट से लेकर क्रेशर से निकलने वाले वाहनों को किस श्रेणी में रखकर यातायात विभाग के द्वारा खुली छूर दी जा रही है ये बड़ी जाच का विश्य भी है आखिर कौन सी सरकारी ताल मेल का पालन किया जा रहा है जिसके चलते नो एंट्री टाइम में भारी भरकम वाहन साक्षात्यम राज बनकर निर्दोष लोगों को मोत का न्योता देते फिर रहे है ये नगरवासियों के समथ से परे हो चला है जिस पर सक्षम अधिकारियों को अभी लंब ध्यान दिये जाने की जरूरत है वो कहते हैं ना कि कहीं देर ना हो जाए इस जुम्ला के चरितार्थ होने के पहले नो एंट्री को नो एंट्री बनाने का नियम लागू किया जाए जांजगीर चांपा से सम्वादाता महिश शुकला की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइप, शेर और सुब्सक्राइब करें थान्यवाद जाए झाल झाल